नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ram Fajge, आपका अपने चाहते चैनल पे स्वागत करता हूं। और आज हम आए हैं भारत देश के महामहिम, देश के राष्ट्रपति, उनका आवास यानी कि घर देखने के लिए। अपने भारत देश के वर्तमान राष्ट्रपति महामहिम द्रौपदी मुर्मू जी है। राष्ट्रपति भवन को 1950 से पहले वॉइसरॉय हाउस कहा जाता था। यह राष्ट्रपति भवन इतना विशाल है कि पूरे विश्व में किसी भी राष्ट्राध्यक्ष के आवास इतना बड़ा नहीं है। इसमें 340 कक्ष है। भारत देश पर अंग्रेजों ने पूरा 200 साल राज किया। अंग्रेजों के राजा जॉर्ज पंचम ने 1911 में अपना कारोबार कलकत्ता से दिल्ली लाने की सोची थी। उस वक्त उनके लिए आवास यानी कि घर बनाना था। वो घर एडविन लैंडसियर ल्यूटन्स और बेकर ने बनवाया। इसे बनाने में पूरे सत्रह साल लगे थे और सत्रह साल लगने के बावजूद पूरे सत्रह साल ही ब्रिटिश राजवट में ये जो वॉइस हाउस है, वॉइसरॉय हाउस है, उनके राज में खाली सत्रह साल ही रह पाया। बाद में भारत स्वतंत्र हो गया। 1950 के बाद उसका नाम वॉइसरॉय हाउस बदलकर राष्ट्रपति भवन रखा गया। तो दोस्तों, ये है अपने भारत देश का जो राष्ट्रपति है उनका आवास यानी कि जो राष्ट्रपति भवन है। सामने से आप देख सकते हो। हमको क्लियर देखने के लिए हम अभी यहाँ एक अंडरग्राउंड बनाया गया है, या ये पब्लिक कन्वीनियंस है। इसके अंडर में रूट दिया गया है। यहाँ से पास होके फिर हम लोग उस साइड गए जो कि ये राष्ट्रपति भवन एकदम पास से देख सके। तो उस साइड जाते ही हमने देखा कि ये बहुत ही विशाल है। 340, जैसे कि मैंने आपको इन्फॉर्मेशन में बताया कि 340 कक्ष है और ये विश्व में कोई भी राष्ट्राध्यक्ष का आवास इतना बड़ा नहीं है जितना कि अपने भारत देश का ये राष्ट्रपति भवन बड़ा है।
यहाँ आगे आपको सुरक्षा देखने के लिए मिलेगी, वो भी एकदम कड़क, वो भी दिल्ली की पुलिस है। यहाँ से एक परिंदा भी आगे जा नहीं सकता। आपको मैं थोड़ा आगे जाके दिखाऊंगा कि कैसे कैसे वहाँ ओनली वीआईपी व्हीकल्स, ठीक है, जिनके पास पूरे मतलब उनको इतनी सिक्योरिटी है कि पूरा चेकअप करके ही अंदर आपको, वो भी बिना परमिशन के आप अंदर जा नहीं सकते। जो सामने आपको दिख रहा है यही है भारत के राष्ट्रपति, उनका आवास राष्ट्रपति भवन। यहाँ देखो ठंडी के मौसम में थोड़ा ये फॉग हुआ है ताकि ये पूरा आपको क्लियर दिख नहीं पा रहा है, मगर यही है अपने राष्ट्रपति, अपने देश के राष्ट्रपति भवन। ये सामने आपको पार्लियामेंट दिख रहा है और इस साइड है ये है राष्ट्रपति भवन। वहाँ से सीधा जो आप 15 अगस्त और 26 जनवरी को जो परेड लगती है वो देखते होंगे, तो ये सीधा जो कर्तव्य पथ पे सीधी चलती है और जाती है इंडिया गेट की तरफ। तो ये 3 से 4 किलोमीटर का ये जो फासला रस्तों का है, इस पे ये जो परेड होती है ये परेड इसी रास्ते पे चलती है। तो देखो ये दोस्तों आप सामने देख रहे हो कि कैसे सिक्योरिटी दी है और यहाँ से पूरी मतलब जो व्हीकल्स है, जो इम्पोर्ट मतलब जो इम्पोर्टेंट जो वीआईपीज होती है उनके ही लिए यहाँ से अंदर अलाउड किया जाता है एंट्री। बाकियों को, हाँ, बाकी भी लोग जा सकते हैं मगर वो भी परमिशन के जो मतलब कि फंक्शंस होते हैं, ठीक है, अवार्ड देने की सेरेमनीज होती है 15 अगस्त को, तो ये सभी उन कार्यक्रमों में, और यहाँ अगर आपको इनविटेशन है तभी पूरी चेकिंग के साथ आपको अंदर छोड़ा जाएगा। तो दोस्तों ये था राष्ट्रपति भवन, यहाँ हम देखने के लिए गए थे। तो ये कंटेंट आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक कर देना, साथ ही साथ ये वीडियो अपने कलीग्स में शेयर करना मत भूलिए। Thanks for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ ऐसे ही नया टॉपिक के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत।